नमस्कार, मैं हूं इस्माइल अंसारी और आप देख रहे हैं UP live hundred news, जहां हम लेकर आते हैं देश व दुनिया की तमाम अहम व छोटी बड़ी खबरें। लेकिन खबर दिखाने से पहले हम आपसे निवेदन करेंगे, लॉकडाउन का पालन करें, प्रशासन का सहयोग करें, घर में रहें, सुरक्षित रहें। अब एक नजर खबरों की तरफ।
वंदे मातरम सेवा समिति द्वारा चीनी राष्ट्रपति का फूका गया पुतला। मामला है उत्तर प्रदेश के जनपद चंदौली के थाना क्षेत्र धीना का। विगत कुछ दिन पूर्व भारत चीन बॉर्डर पर बीस जवान शहीद हो गए। वंदे मातरम सेवा समिति शहीद जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए आज धीना थाना क्षेत्र के ग्राम सभा जिगना में चीनी राष्ट्रपति का पुतला फूका। समिति के संयोजक अनिल महूजी ने बताया कि हम सभी भारतीय चीन की सभी वस्तुओं का बहिष्कार करें और भारतीय प्रधानमंत्री से अपील करते हुए कहा कि चीन से पूर्ण रूप से व्यापारिक रिश्ते बंद कर दिए जाएं। जनता से अपील करते हुए बताया कि चीन के किसी भी प्रकार के वस्तु का प्रयोग कदापि न किया जाए। इस अवसर पर प्रमोद कुमार, ब्रिजेश कुमार, नाजिर अली, राजेंद्र L I C, doctor Arjun Srivastava, Ranneet Kanaujia, Puneet Kanaujia, Surendra Bind, Sandeep Prajapati, Roshan Yadav आदि सदस्य मौजूद रहे। हमारे संवाददाता चंदौली से रविशंकर के साथ अवधेश यादव की रिपोर्ट।
के द्वारा आज ग्राम सभा जीना में चीन के राष्ट्रपति का पुतला फूका गया। हम लोग पुतला फूकने का हमारा एक यही मैसेज है, यही संदेश है कि जो हमारे सोल्जर्स अभी बीस सोल्जर्स शहीद हुए हैं, उनके श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए हमारे जो कि चीनी कुकृत्य, चीन ने जो कुकृत्य किया है, हमारी सरकार से यही मांग है कि जो भी चीन के साथ व्यापारिक रिश्ते हैं उसको प्रतिबंधित किया जाए। और राजनीतिक पार्टियां जो हमारे देश की हैं, सबसे अपील है कि आरोप प्रत्यारोप न करते हुए देश के जो हित के लिए है, जो सरकारी कदम, जो भी सरकार अपना कदम उठा रही है उसको साथ दें। आरोप प्रत्यारोप करने का बिल्कुल वक्त नहीं है। और जितने भी सरकार से आयात होते हैं चीन से, जो भी भारत में, उसमें पूर्ण रूप से उसको प्रतिबंध किया जाए। और हम आम जनमानस से विशेष अपील करते हैं कि जो भी चीज़ें सरकारी, जो भी चीनी चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं उसको पूर्ण रूप से बहिष्कार करें, प्रतिबंधित करें और अपने देश में उसका प्रयोग न करें। जय हिंद, जय भारत। पुनः आप सभी से अपील, चीन की सारी वस्तुओं को प्रतिबंधित किया जाए और आरोप प्रत्यारोप बिल्कुल न किया जाए। सरकार का मिलकर साथ दीजिए और जो भी सरकार की जो भी दिशा निर्देश दिशा निर्देश है उसको आप फॉलो कीजिए। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार, मैं इस्माइल अंसारी और आप देख रहे हैं UP live hundred news. शुरुआत करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से।
ग्राम प्रधान की बड़ी लापरवाही के चलते ग्रामीण हुए काफी परेशान। जी हां, मामला उत्तर प्रदेश जिला bahraich के विकासखंड शिवपुर ग्राम पंचायत पिपरिया में प्रधान गिरधारी लाल की लापरवाही आई सामने। आइए रूबरू कराते हैं यहाँ की ग्रामीणों से। ग्रामीणों का कहना है कि कई बरस हो गए गांव में नाली खड़ंजे का नहीं हुआ निर्माण, अब तक कोई काम, हल्की सी बारिश होने पर भी हो जाता है तालाब। ग्रामीणों को आने जाने में काफी दिक्कतों का करना पड़ता है सामना। हमारे संवाददाता।
ऐसी चलो।
क्या नाम है चाचा आपका?
संतराम।
कौन सा ग्राम पंचायत है ये?
परिया।
प्रधान जी आपके कौन हैं?
गिरधारी।
ये बताइए क्या समस्या है आपको?
समस्या साहब यह है, जाखो कतना ऐसी पहले चली कर जाखो।
क्या समस्या है आप लोगों को?
नाला पानी साहब भरा है, निखरे मिलता नहीं है। कोई के द्वारे उठा जाओ तो उठा वापस सुनाओ, कहते हमरे द्वारे पर न जाओ।
पाँच साल में इस रोड की रिपेयरिंग कुछ हुई है, नहीं हुई है?
सुना है भाई।
नमस्कार, मैं इस्माइल अंसारी और आप देख रहे हैं UP live hundred news. शुरुआत करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से।
खबर है यूपी के जनपद चंदौली के साहबगंज से, जहां केंद्रीय रक्षा मंत्री के पहल पर अफ्रीका महाद्वीप से महादेव विश्वकर्मा का शव उनके पैतृक गांव पहुंचने के बाद पूरा गांव गमगीन हो गया। वहीं दूसरी तरफ लोगों ने केंद्रीय रक्षा मंत्री का आभार भी प्रकट। पूरा मामला बड़गांव गांव का, जहां विगत कुछ माह पूर्व में राममूरत विश्वकर्मा पुत्र महादेव विश्वकर्मा दक्षिण अफ्रीका देश के जबरन में स्थित अल्फा सेंचुरी माइनिंग कंपनी में कार्य करने के लिए गए हुए थे। इसी बीच कंपनी के मैनेजर के द्वारा दो अप्रैल की रात में परिजनों को कॉल कर बताया कि बिजली का पोल गिरने से उनके सर में काफी चोट आई है, जिनके उपचार हेतु ले जाते समय रास्ते में उन्होंने दम तोड़ दिया। कोविड उन्नीस को देखते हुए प्रधानमंत्री जी के द्वारा देश में इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर सभी प्रकार की सेवा पर पूर्ण रूप से रोक दिए जाने से उनका शव भारत नहीं पहुंच पाया। मृतक के परिजनों ने थक हार कर केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह से पत्र के माध्यम से अवगत कराते हुए शव को पैतृक आवास मंगवाने की गुहार लगाई। रक्षा मंत्री ने मामले को संज्ञान में लेते हुए अफ्रीका महाद्वीप के शीर्ष नेताओं से वार्ता कर शव को अतिशीघ्र भारत भेजने का आदेश दिए, जिसके बाद उक्त कंपनी के मालिक के द्वारा आनन फानन में शव को भारत भेजने की तैयारी की गई और फ्लाइट व विभिन्न संसाधनों के माध्यम से उनका शव पर आज गांव में पहुंचने के बाद पूरा गांव गमगीन हो गया।
अपना परिचय बताइएगा, जो आज घटना हुई है वो क्या है, उसके संबंध में बताइएगा।
वहीं दूसरी तरफ लोगों ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी का भी धन्यवाद दिया।
मैं अपने छोटे भाई का बड़ा भाई हूँ। हमारे छोटे भाई साउथ अफ्रीका में डरबन कंट्री में प्राइवेट सेक्टर कंपनी में काम करते थे।
हमारे संवाददाता चंदौली से रविशंकर मिश्रा के साथ अवधेश यादव की रिपोर्ट।
वहीं पे एक एक्सीडेंट में उनका वहाँ पे देहांत हो गया। तो इस बॉडी को लाने में माननीय रक्षा मंत्री जी, यहाँ के माननीय विधायक जी शारदा प्रसाद जी और यहाँ के S D M, D M और सब जितने भी प्रशासनिक अधिकारी हैं सबका अहम रोल रहा।
किस प्रकार ये घटना हुई थी?
हाँ, ये ये वहाँ पे कंपनी द्वारा तो जो बताया गया कि मैंने एक पोल था, बिजली का खंभा गाड़ा गाड़ा जा रहा था, पोकलेन गाड़ी से उठाया जा रहा था, उसको आ, वो वो खंभा में जो वो होता है रस्सी टूट गई और सीधे खंभा जाके उनके सिर पर गिर गया, जिससे उनका माने ऑन the spot देहांत हो गया। दो अप्रैल दो हज़ार बीस को की घटना है। लेकिन माननीय रक्षा मंत्री जी के अथक प्रयास से कई कई बार उन्होंने विदेश मंत्री को तीन तीन बार पत्र लिखा। विदेश मंत्री के प्रयास से हमारे कंपनी के जितने भी मैनेजर, डायरेक्टर, सब लोगों ने बहुत प्रयास करके यहाँ तक घर तक बॉडी को पहुँचाया। आज हम लोग बहुत माने गदगद हैं अपने भाई, हाँ, पूरा गांव परिवार समाज माने जितने भी लोग हैं सभी, हम सभी लोग आभारी हैं माननीय रक्षा मंत्री जी के। उनके प्रयास से बॉडी हमारे गांव तक आई। हम लोग अंतिम संस्कार करेंगे।
नमस्कार, मैं इस्माइल अंसारी और आप देख रहे हैं UP live hundred news. शुरुआत करते हैं इस वक्त की छोटी बड़ी खबरों से।
क्या नाम है भाई आपका?
राज बाबू।
राज बाबू जी बताइए, आप कहाँ के निवासी हैं?
मैं इसी यहीं का हूँ, जैतापुर बाजार का।
यहाँ पर क्या समस्या है?
यहाँ पर ये नाली कम से कम पाँच छह साल से भरी पड़ी है, जिसके कारण यहाँ पर आना जाना मुश्किल हो रहा है। यहीं पर रहते हुए भी बच्चे लोग भी बीमार हो रहे हैं कभी कभी इसके बदबू से, और ये सफाई नहीं हो रही है।
एक तरफ कोरोना वायरस के महामारी से पूरा देश परेशान है, आप लोग इस नाली की समस्या को लेकर परेशान हैं।
कोरोना वायरस से भी परेशान है, नाली से भी परेशान है। इसको कितना भी कहो कोई इसकी सुनवाई नहीं कर रहा है।
इस सम...
इसको कोई भी आके देख ले।
इस संबंध में आप लोगों ने किसी ऊंच अधिकारी को अवगत कराया है?
कई अधिकारी के पास हम लोग गए हैं, वहाँ पर कोई सुनवाई नहीं हो रही इसकी।
ये मामला पिछले कई कितने सालों से चल रहा है?
ये मामला छह सात सालों से चल रहा है, इसे नाली का भरा हुआ।
जैता बाजार का मुख्य मार्ग है।
जी सर।
भाई साहब, आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम मेराज अहमद है।
जी।
जनपद bahraich के थाना बौदी अंतर्गत ग्राम पंचायत अमोट उतारपुर के मूल निवासी हैं।
जी।
अभी हम आ, हमारे क्षेत्र में एक बाजार है जिसका नाम जैता बाजार है।
हम्म।
वहाँ पर अपनी वाइफ को लेकर जैता बाजार के लिए गए थे दवा लेने के लिए।
हम्म।
अचानक वहाँ पर एक बड़ा हादसा होने से हमारे साथ बाल बाल बच गए हैं।
जी।
रास्ते में जल भराव था और वहाँ पर एक बहुत बड़ा खड्डा था। खड्डे में अचानक गाड़ी जा पहुंची, जिससे मतलब हम काफी बचत बचत बच गए।
जी। जी।
फिर भी हमारे साथ में देखिए पैर में भी चोट लग गई है और वहाँ पर ग्रामीणों ने उठाया हमें।
आपको तो ज्यादा चोट लगी है।
जी हाँ, और वहाँ के जो क्षेत्रीय ग्रामीण थे उन्होंने हमें उठाया और मतलब बचाया। उसके बाद में मैं यहाँ के खिलाफ ये जो जल भराव है, इस जल भराव के संबंध में स्थानीय ग्रामीण ने विकास खंड अधिकारी, जिला अधिकारी, हर अधिकारी को अवगत भी कराया है।
जी। जी।
फिर भी अधिकारी अपनी लापरवाही से बाज नहीं आ रहे हैं।
मतलब आए दिन घटना होती रहती है यहाँ।
यहाँ पर आए दिन कोई ना कोई बड़ी से बड़ी घटनाएं घटती रहती हैं।
जी।
जैसे कि आज मान लिया जाए कि आज हम गिरे हैं, कल अन्य लोग भी गिर सकते हैं।
जी। जी।
और ज़्यादा बारिश होने की वजह से जलभराव काफ़ी तादाद में भरा रहता है।
जी।
तो इसीलिए मैं खास तौर पे यहाँ के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं उनसे मैं अपील करना चाहता हूँ कि इस मार्ग का निर्माण कराएं और यहाँ की समस्या का समाधान करें।
भाई साहब, आपका शुभ नाम क्या है?
अतीम अतीम अतीम।
अतीम जी, बताइए आपके बाजार में जल भराव, इस जल भराव की समस्या में क्या कहना चाहेंगे आप?
वही चाहते हम लोग ये सही से हो जाए।
कितने दिनों से जल भराव है ये?
ये कम से कम पाँच साल से
पाँच साल से। इस संबंध में आप लोगों ने एकजुट होकर किसी उच्च अधिकारी को शिकायत नहीं किया?
शिकायत बहुत होती है यहाँ पर, कुछ होता नहीं है,
शिकायत के बाद कुछ प्रभाव देखने को मिला है?
कोई देखने को नहीं मिला।
बाजार का क्या नाम है?
जैतापुर बाजार,
ये बाजार के मुख्य मार्ग है। क्या नाम है बाबू तुम्हारा?
साजिद।
साजिद जी, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
हम यहीं रहते हैं, जैतापुर बाजार।
जैतापुर बाजार।
आपके बाजार में जल भराव जल भराव समस्या को लेकर आप कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ, आने जाने में बहुत दिक्कत होती है, नाली वाली में भरा है सब, तो इसीलिए पानी यहाँ भर जाता है।
कितने दिनों से भरा है?
ये तो जब बरसता है उसी टाइम भर जाता है।
लमसम कितने सालों से ऐसा ही चल रहा है?
ये पाँच छः साल से ऐसे ही चल रहा है।
बाजार का क्या नाम है?